नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, परस्पर सुरक्षित दूरी बनाए रखना ही कोविड 19 से मुकाबले का सबसे कारगर तरीका है। देशवासियों से स्वयं और अपने परिवार की रक्षा करने का आह्वान किया। श्री मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में कहा, भारत कोविड 19 से लड़ाई जरूर जीतेगा। प्रधानमंत्री ने कहा, कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए कठोर कदम उठाने आवश्यक हैं। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए लोगों से मिलकर काम करने को कहा। कोविड 19 से संघर्ष में डटे विभिन्न लोगों से प्रधानमंत्री की नियमित बातचीत जारी। ईरान से 275 भारतीयों को लेकर एक और दल जोधपुर पहुंचा। और इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने कहा, पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध। दोपहर समाचार के साथ मैं विमलेंदु पांडे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि परस्पर सुरक्षित दूरी बनाए रखना ही कोविड 19 से मुकाबले का सबसे कारगर तरीका है। आकाशवाणी से आज मन की बात कार्यक्रम में अपने विचार साझा करते हुए श्री मोदी ने कहा कि हर किसी को अपनी और अपने परिवार की रक्षा करनी होगी। उन्होंने कहा कि प्रत्येक भारतीय का संकल्प और नियम का पालन इस संकट से निपटने में सहायक होगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत जैसे 130 करोड़ की आबादी वाले देश के पास कोरोना के खिलाफ लड़ाई के लिए पूर्णबंदी के अलावा और कोई रास्ता नहीं था।
मैं आपकी दिक्कतें समझता हूँ, आपकी परेशानी भी समझता हूँ, लेकिन भारत जैसे 130 करोड़ की आबादी वाले देश को कोरोना के खिलाफ लड़ाई के लिए ये कदम उठाए बिना कोई रास्ता नहीं था। कोरोना के खिलाफ लड़ाई जीवन और मृत्यु के बीच की लड़ाई है और इस लड़ाई में हमें जीतना है और इसीलिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवश्यक थे।
श्री मोदी ने कहा कि दुनिया भर में आज जो कुछ भी घट रहा है उसमें यही एकमात्र विकल्प बचा था। उन्होंने कहा कि लोगों की सुरक्षा सुनिश्चित करनी होगी। प्रधानमंत्री ने लोगों को हो रही कठिनाइयों के लिए क्षमा याचना भी की।
मैं आपकी दिक्कतें समझता हूँ, आपकी परेशानी भी समझता हूँ, लेकिन भारत जैसे 130 करोड़ की आबादी वाले देश को कोरोना के खिलाफ लड़ाई के लिए ये कदम उठाए बिना कोई रास्ता नहीं था। कोरोना के खिलाफ लड़ाई जीवन और मृत्यु के बीच की लड़ाई है और इस लड़ाई में हमें जीतना है और इसीलिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवश्यक थे। किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लिए, लेकिन दुनिया के हालात देखने के बाद लगता है कि यही एक रास्ता बचा है। आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है। मैं फिर एक बार आपको जो भी असुविधा हुई है, कठिनाई हुई है, इसके लिए क्षमा मांगता हूं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि पूर्णबंदी के दौरान नियम तोड़ने वाले अपने जीवन से खेल रहे हैं। उन्होंने कहा कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे तो कोरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा।
ये लॉकडाउन आपके खुद के बचने के लिए है। आपको अपने को बचाना है, अपने परिवार को बचाना है। अभी आपको आने वाले कई दिनों तक इसी तरह धैर्य दिखाना ही है। लक्ष्मण रेखा का पालन करना ही है। साथियों, मैं ये भी जानता हूं कि कोई कानून नहीं तोड़ना चाहता, लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं क्योंकि अब भी वो स्थिति की गंभीरता को नहीं समझ रहे। ऐसे लोगों को यही कहूंगा कि लॉकडाउन का नियम तोड़ेंगे तो कोरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा।
श्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई अभूतपूर्व और चुनौतीपूर्ण है, इसलिए हमें ऐसे कदम उठाने पड़ रहे हैं जिनके बारे में विश्व इतिहास में पहले कभी नहीं सुना गया। श्री मोदी ने कहा कि हमें गरीबों के प्रति अपनी संवेदनशीलता को बढ़ाना होगा। संकट की इस घड़ी में जब भी कोई गरीब या भूखा व्यक्ति दिखे तो सबसे पहले उसे खाना खिलाने का प्रयास करना चाहिए। श्री मोदी ने एक श्लोक की चर्चा करते हुए कहा कि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरू में ही निपटना चाहिए।
हमारे यहां कहा गया है, एवं एव विकारः अपि तरुणः साध्यते सुखम, यानी बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुआत में ही निपटना चाहिए। बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं, तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है। और आज पूरा हिंदुस्तान, हर हिंदुस्तानी यही कर रहा है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को अपनी गिरफ्त में ले लिया है और ये ज्ञान, विज्ञान, अमीर और गरीब, मजबूत और लाचार सबके लिए चुनौती के रूप में सामने आया है। उन्होंने कहा कि ये वायरस न तो किसी राष्ट्र की सीमा में बंधा है और न ही ये कोई क्षेत्र या मौसम देखता है। श्री मोदी ने कहा कि देशवासी इस बात को समझेंगे कि सरकार को ऐसे निर्णय क्यों लेने पड़े जिनसे लोगों को कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। श्री मोदी ने खासतौर से वंचित समुदाय के लोगों का जिक्र करते हुए कहा कि वे उनकी पीड़ा को समझ सकते हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि ऐसे अनेक योद्धा हैं जो घरों में नहीं बल्कि घरों के बाहर रहकर कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि अग्रिम मोर्चे पर डटे हमारे ये सैनिक हैं, हमारी नर्स बहनें, डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ। उन्होंने कहा कि ये वो लोग हैं जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं।
इस लड़ाई के अनेकों योद्धा ऐसे हैं जो घरों में नहीं, घरों के बाहर रहकर कोरोना वायरस का मुकाबला कर रहे हैं, जो हमारे फ्रंटलाइन सोल्जर्स हैं, खास करके हमारी नर्सेज बहनें हैं, नर्सेज का काम करने वाले भाई हैं, डॉक्टर हैं, पैरामेडिकल स्टाफ हैं, ऐसे साथी जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं, आज हमें उनसे प्रेरणा लेनी है।
प्रधानमंत्री ने कोविड 19 के संघर्ष में डटे कुछ लोगों से फोन पर हुई बातचीत को साझा करते हुए कहा कि ऐसे लोगों के साथ बातचीत ने उनका उत्साह बढ़ाया है और उनसे बात करके स्वयं उनका उत्साह भी बढ़ा है। सबसे पहले उन्होंने सूचना प्रौद्योगिकी पेशेवर रमगप्पा तेजा से बातचीत की, जो कोरोना वायरस संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं।
परिवार के लिए तो पहले उसके बारे में जब पता चला तब तो मैं क्वारंटीन भी था, लेकिन क्वारंटीन के बाद भी डॉक्टर्स ने बताया था कि और चौदह दिन घर पे ही रहना है और अपने रूम में रहना और सेल्फ हाउस क्वारंटीन रखने के लिए बोले थे। तो आने के बाद भी मैं अपने घर में ही हूँ, मेरे रूम में ही रहता हूँ, ज्यादातर मास्क रख के ही रहता हूँ दिन भर। जो जब भी बाहर खाने के लिए कुछ होगा, हैंड वॉशिंग वो सब इम्पोर्टेंट है।
श्री मोदी ने आगरा के अशोक कपूर से भी बातचीत की।
हम छह को उन्होंने अलग अलग रूम दिया, अच्छे रूम थे, सब कुछ था। तो सर हम फिर चौदह दिन वहाँ हॉस्पिटल में अकेले रहते थे और डॉक्टरों का जहाँ तक बात है बहुत सहयोग रहा जी, बड़ा अच्छा हमको उन्होंने ट्रीट किया, चाहे स्टाफ हो, वो एक्चुअली वो अपनी ड्रेस पहन के आते थे ना सर, पता नहीं चलता था कि ये डॉक्टर है या वार्ड बॉय है या नर्स है। वो जो कहते थे हम मान लेते थे। बहरहाल हमको किसी तरह की भी एक परसेंट भी प्रॉब्लम नहीं आई।
देश इस महामारी से चिकित्सा के स्तर पर इस प्रकार निपट रहा है, इसे समझने के लिए श्री मोदी ने कोरोना वायरस से मुकाबला कर रहे कुछ डॉक्टरों से भी बातचीत की। दिल्ली के डॉक्टर नितेश गुप्ता ने इलाज के लिए अस्पताल को सरकार से मिल रही सहायता के लिए श्री मोदी को धन्यवाद दिया।
सबका मूड अपबीट है, आपका आशीर्वाद सबके साथ है। आपने दिया हुआ सारा हॉस्पिटल को जो भी आप सपोर्ट कर रहे हैं, जो भी चीज हम मांग रहे हैं, आप सब प्रोवाइड कर रहे हैं। तो हम लोग बिल्कुल जैसे आर्मी बॉर्डर पे लड़ी रहती है, हम लोग बिल्कुल वैसे ही लगे हुए हैं और हमारा सिर्फ एक ही कर्तव्य है कि पेशेंट ठीक होके घर जाए।
पुणे के डॉक्टर बोरसे ने कोरोना संक्रमण से उबर रहे रोगियों के साथ अपने अनुभव साझा किए।
सब डॉक्टर्स लोग हम नायडू हॉस्पिटल में जाके कोरोना पॉजिटिव रुग्णों की सेवा कर रहे हैं। मोदी साहब ने हमको फोन करके ये हमारी स्थिति जानने की कोशिश की, उनने हमें भरोसा दिलाया, हमारा विश्वास बढ़ाया, हमें एनर्जी आई। मोदी साहब ने हमारा धन्यवाद किया और ये विश्वास दिलाया कि आप डॉक्टर लोगों के साथ आपके सहयोग से हम ये कोरोना के ऊपर विजयी होंगे।
प्रधानमंत्री ने इस बात पर दुख व्यक्त किया कि कोरोना वायरस के संदिग्ध लोगों या घर में विशेष निगरानी में रखे जा रहे लोगों के प्रति लोग बुरा बर्ताव कर रहे हैं।
मुझे कुछ ऐसी घटनाओं का पता चला है जिनमें कोरोना वायरस के संदिग्ध या फिर जिन्हें होम क्वारंटाइन में रहने को कहा गया है, उनके साथ कुछ लोग बुरा बर्ताव कर रहे हैं। ऐसी बातें सुनकर मुझे अत्यंत पीड़ा हुई है। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। हमें ये समझना होगा कि मौजूदा हालात में अभी एक दूसरे से सिर्फ सोशल डिस्टेंस बनाकर रखना है, न कि इमोशनल या ह्यूमन डिस्टेंस। ऐसे लोग कोई अपराधी नहीं है, बल्कि वायरस के संभवित पीड़ित भर है। इन लोगों ने दूसरों को संक्रमण से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं।
प्रधानमंत्री ने कहा कि कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका परस्पर सुरक्षित दूरी बनाए रखना ही है, लेकिन हमें ये समझना होगा कि सुरक्षित दूरी का मतलब सामाजिक संपर्क खत्म करना नहीं है। श्री मोदी ने कहा कि आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास के लिए सारी दीवारों को तोड़कर आगे निकलेगा।
आज हर भारतीय अपने जीवन की रक्षा के लिए घर में बंद है, लेकिन आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास के लिए सारी दीवारों को तोड़कर आगे निकलेगा, देश को आगे ले जाएगा। आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए, सुरक्षित और सावधान रहिए। हमें ये जंग जीतना है, जरूर जीतेंगे।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
तू चीज बड़ी है मस्त मस्त तू चीज बड़ी है मस्त।
हेलो मिस्टर ये काम की जगह है।
क्यों? गाना मना है क्या?
मेरे आते ही मुझे देखते ही ऐसा गाना मना है। मैं सेक्सुअल हैरेसमेंट कंप्लेंट कमेटी में शिकायत कर दूँगी।
जी।
अगर 10 से ज्यादा कार्यकर्ता हैं तो वर्क प्लेस सेक्सुअल हैरेसमेंट को रोकने के लिए इंटरनल कमेटी अनिवार्य है। जहां 10 से कम लोग हैं वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट्रेट के लोकल कमेटी में शिकायत कर सकते हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग द्वारा जनहित में जारी।
ये आकाशवाणी है। कोविड 19 के खिलाफ भारत की लड़ाई के अंतर्गत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विभिन्न पक्षों से संपर्क जारी रखे हुए हैं। श्री मोदी हर रोज 200 से अधिक लोगों के साथ बातचीत करते हैं, जिनमें विभिन्न राज्यों के राज्यपाल, मुख्यमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री शामिल हैं। वे देश के विभिन्न भागों में चिकित्सकों, नर्सों, स्वास्थ्य और सफाई कर्मचारियों के साथ भी फोन पर संपर्क कर रहे हैं ताकि राष्ट्र और समाज के प्रति उनके कल्याणकारी योगदान के लिए आभार व्यक्त किया जा सके।
ईरान से 275 भारतीयों का नया दल आज सुबह जोधपुर पहुँचा, जहाँ इन लोगों को सैन्य आरोग्य केंद्र में रखा गया। निर्धारित प्रक्रिया के अनुसार जोधपुर हवाई अड्डे पर सिविल प्रशासन और सेना के चिकित्सा दलों ने इन व्यक्तियों के स्वास्थ्य की जाँच की। बाद में उन्हें आइसोलेशन के लिए जोधपुर स्थित सैन्य आरोग्य केंद्र में भर्ती करा दिया गया। भारत में कोविड 19 से छह और लोगों की मौत के साथ ही इस रोग से मरने वालों की संख्या बढ़कर 25 हो गई है। इस महामारी से 48 विदेशियों सहित कुल नौ सौ उनासी लोग पीड़ित हैं। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना वायरस के सक्रिय मामलों की संख्या आठ सौ सड़सठ है और छियासी लोगों का इलाज किया जा चुका है। कोविड 19 के सबसे ज़्यादा एक सौ छियासी मामले महाराष्ट्र में सामने आए हैं। केरल में एक सौ बयासी लोग कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। कोरोना से सबसे ज़्यादा छह मौतें भी महाराष्ट्र में हुई हैं। गुजरात में इससे चार लोगों की मौत हुई है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के अध्यक्ष संजीव सिंह ने कहा है कि देश के पास तीन सप्ताह की पूर्णबंदी के बाद भी इस्तेमाल के लिए पर्याप्त मात्रा में पेट्रोल, डीजल और रसोई गैस उपलब्ध है। उन्होंने कहा कि सभी संयंत्र और आपूर्ति स्थल पूरी तरह से प्रचालित हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कोविड 19 के संकट से उबरने में राष्ट्र की मदद के लिए प्रधानमंत्री केयर्स फंड में एक महीने के वेतन के योगदान की घोषणा की है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा, परस्पर सुरक्षित दूरी बनाए रखना ही कोविड 19 से मुकाबले का सबसे कारगर तरीका है। देशवासियों से स्वयं और अपने परिवार की रक्षा करने का आह्वान किया। श्री मोदी ने आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में कहा, भारत कोविड 19 से लड़ाई ज़रूर जीतेगा। प्रधानमंत्री ने कहा, कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए कठोर कदम उठाने आवश्यक हैं। कोविड 19 से संघर्ष में डटे विभिन्न लोगों से प्रधानमंत्री की नियमित बातचीत जारी। और ईरान से 275 भारतीयों को लेकर एक और दल जोधपुर पहुँचा। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।